कोरोना में फिल्म इंडस्ट्री से जितनी दिल तोड़ देने वाली और दुख भरी खबरें आई हैं, उतनी शायद कभी नहीं आई होगी। हमने इस काल में देखा है कि कैसे जिन एक्टर्स को हमने स्क्रीन पर अपनी प्रतिभा बिखेरते हुए देखा है, उन्हें मजबूरी में काम नहीं होने के कारण क्या-क्या काम करने पड़ रहे हैं। आज कहानी आई है एक एक्टर की जो फिल्म इंडस्ट्री में अच्छा खासा काम कर रहा था, उसके काम को भी पसंद किया जा रहा था, लेकिन कोविड के कारण काम नहीं कर पाने के कारण और घर चलाने की जो जिम्मेदारी है उसके चलते इस एक्टर को मछली बेचनी पड़ रही है। इस एक्टर की सोशल मीडिया पर कुछ पिक्चर्स आई है जहां पर ये मछली पकड़ रहे हैं या मछली बेचते नजर आ रहे हैं। सबसे बड़ी बात कि इस एक्टर की जो बैक स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है। इस एक्टर के पिता जो हैं वो सब्ज़ी बेचा करते थे और सालों तक सब्ज़ी बेची, तब ये एक्टर बड़े हुए और कुछ कर पाए। लेकिन इन्होंने एक्टिंग की, अच्छा पैसा कमाया और जब ये सक्सेसफुल हुए तब से इनके पिता को कभी भी सब्जी बेचने का काम नहीं करना पड़ा और लोग इनके नाम की मिसालें दिया करते थे। लेकिन आज ये खुद मछली बेचने पर मजबूर है। ये एक्टर और कोई नहीं बल्कि साउथ इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर अरिंदम प्रमाणिक है, जिन्होंने स्वर्णलता जैसे फेमस सीरियल में काम किया है। अरिंदम ने एक मीडिया से बातचीत करने के दौरान बताया कि कैसे कोरोना के कारण फाइनेंशियल क्राइसिस में वो पड़ गए और परिवार को चलाने के लिए मछली बेचने का काम उन्हें करना पड़ रहा है। सबसे बड़ी बात, जिस मार्केट में अरिंदम के पिता सब्जी बेचने का काम किया करते थे एक टाइम पर, और उसी मार्केट में अब वो मछलियां बेच रहे हैं। अरिंदम जो है सड़क किनारे मछलियां बेचते हैं और उनका कहना है कि उनके लिए ये काम कोई आसान नहीं है, लेकिन इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं है। अरिंदम कहते हैं कि उनके पास एक बड़े चैनल का ऑफर भी आया था और वो काम जल्द ही शुरू करने वाले थे। स्टार जलसा के साथ उनका एक सीरियल आने वाला था, लेकिन लॉकडाउन के कारण वो सब भी कैंसिल हो गया और इसी कारण अब उन्हें ये काम करना पड़ रहा है। वह लॉकडाउन के दौरान जहां हमने कई सारी कहानियां सुनी कि लोग जो है आर्थिक तंगी के आगे खुद मर रहे हैं, पूरे परिवार को भी मार रहे हैं साथ में, तो ऐसे में अरिंदम जैसे लोग कहीं ना कहीं लोगों को एक पॉजिटिव मैसेज देते हैं कि जो टफ वक्त है वो सबके लिए है और ऐसे में जिसे जो सही लगता है पैसा कमाने के लिए या जिसे जो मेहनत करनी पड़ रही है पैसा कमाने के लिए, वो ये कर रहा है।